Hey guys, this is me Mrinmoy Karmakar and you are watching your all new YouTube channel The Untold Mak. So guys, आज की वीडियो में जो होने वाली है वो होने वाली है काफ़ी ज़्यादा informative specially for Delhi University aspiring students. Okay, so ये वीडियो में हम बात करेंगे top eight evening colleges of Delhi university. आठ ऐसे इवनिंग बेस्ट इवनिंग कॉलेजेस जो कि Delhi university के हैं। ओके, सो वीडियो में स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ इवनिंग कॉलेजेस के बारे में। इवनिंग कॉलेजेस होते हैं वो मॉर्निंग की तरह ही होते हैं, जो चीज़ें मॉर्निंग में होती है वो सेम चीज़ें इवनिंग में होती है, बस इसके कट ऑफ्स थोड़ी लो जाती है because of the lack of demand. इसकी डिमांड थोड़ी कम है इस टाइमिंग की, इसलिए ऐसा कोई बात नहीं है कि आप इवनिंग में पढ़ोगे या मॉर्निंग में पढ़ोगे, आपको at the end of the day जो भी सर्टिफिकेट मिलेगा वो Delhi university से ही मिलेगा। इवनिंग मॉर्निंग कहीं नहीं लिखा होगा। आपकी अगर थोड़ी परसेंटेज कम है तो आप इवनिंग में ट्राई कर सकते हो विद सेम कोर्स, एंड आपको अगर टाइमिंग चेंज चाहिए तो आप भी इवनिंग पे जा सकते हो, जिसका दो से आठ के बीच का टाइमिंग रहता है। ओके, सो अब बात करते हैं हमारा आठवां नंबर कॉलेज। हम नीचे से ऊपर बढ़ेंगे एट से लेकर वन तक। तो आठवें नंबर पर हमारा जो कॉलेज है वो है श्याम लाल कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, श्याम लाल कॉलेज जो है ये काफ़ी अच्छा कॉलेज है, बट इसे आठवें नंबर पर हमें इसलिए रखा है क्योंकि इसकी क्राउड जो है वो बाकी इवनिंग कॉलेजेस से काफ़ी मतलब उतनी ज़्यादा कंपेटिटिवली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो बाकी इस कॉलेज की इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है। ये कॉलेज South campus में आता है और ये भी साउथ दिल्ली का एक कॉलेज है, ठीक है ना। तो ये हमारा आठवें नंबर का पिक है। अब हम लोग पढ़ते हैं जल्दी से सेवन्थ नंबर कॉलेज पे। तो सेवन्थ नंबर जो हमारा कॉलेज है वो है श्री अरबिंदो कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, श्री अरबिंदो कॉलेज एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है, बट ये इस कॉलेज को हमने सातवें नंबर पे इसलिए रखा है क्योंकि इसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, ठीक है ना। इसकी क्राउड मोटा मोटी अच्छी है, नॉट बैड, डिसेंट क्राउड है, बट इसकी इंफ्रास्ट्रक्चर उतनी अच्छी नहीं है, तो इसलिए मैंने इसे सेवन्थ में रखा है। आपको अगर कॉलेज का बहुत ज़्यादा एक्सपोजर चाहिए Delhi university का तो शायद आपको कैंपस बहुत अच्छा देखने को नहीं मिल सकता है, बट इसका मतलब ये नहीं कि कॉलेज के बारे में कुछ खराबी है। कॉलेज एक one of the best place में है, साउथ दिल्ली में मालवीय नगर में पड़ता है, तो ये अच्छा पिकअप हो सकता है सेवन्थ नंबर पर। इसकी कट ऑफ मॉर्निंग से लो जाती है इवनिंग में। ओके, फिफ्थ नंबर का जो सॉरी सिक्स नंबर का जो हमारा कॉलेज है वो है जाकिर हुसैन इवनिंग कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, जाकिर हुसैन इवनिंग कॉलेज एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है और ये मतलब पॉलिटिकली ज़्यादा एक्टिव कॉलेज है। अगर आप पॉलिटिकल क्षेत्र में ज़्यादा मतलब अपने आप को डोमिनेट करना चाहते हो Delhi university में, तो शायद आपका एक बढ़िया पिकअप हो सकता है जाकिर हुसैन कॉलेज, जो कि अगेन पड़ता है South campus में। जाकिर हुसैन की मॉर्निंग कॉलेजेस भी है सेम, लेकिन इवनिंग कॉलेज जो है वो भी काफ़ी अच्छी है। तो ये हमारा है सिक्स्थ पिकअप। अब हम आगे बढ़ते हैं फटाक से फिफ्थ पिकअप पे। जो फिफ्थ नंबर हमारा कॉलेज है वो है P G D A V college. जी हाँ दोस्तों, P G D A V college जो कि विनोबापुरी मेट्रो स्टेशन के पास पड़ता है। जस्ट आप विनोबापुरी मेट्रो स्टेशन से निकलोगे आपके सामने रहेगा P G D A V college. तो इसकी जो लोकेशन है वो बहुत अच्छी है, एकदम साउथ दिल्ली में पड़ता है प्रॉपर, और जो इसकी कैंपस है वो थोड़ी छोटी है, but infrastructure it's good, not bad. Politically ये भी काफ़ी एक्टिव कॉलेज है और मतलब सही कॉलेज है। हमारे गुज्जर भाई लोग उसमें बहुत ज़्यादा है, मतलब आपको एक फ्रेंडली नेचर देखने को मिलेगा, खुले मिजाज वाले सीनियर्स देखने को मिलेंगे, तो सीनियर्स काफ़ी हेल्पफुल है इस कॉलेज की। पर्सनली मैं ये चीज़ जानता हूँ। ओके, तो P G D A V college हमारा फिफ्थ पिकअप है।
अब बढ़ते हैं अपने फोर्थ कॉलेज पे। जो फोर्थ कॉलेज है वो है सत्यावती कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, सत्यावती एक बहुत ही नामी कॉलेज है हमारे South campus में। ओके, बहुत ज़्यादा नामी तो नहीं बोलूँगा जैसे हमारे वेंकटेश्वर है, बट इवनिंग कॉलेज के हिसाब से it's a good college, it's a good choice Satyavati college. और सबसे बड़ी बात है कि ये आपको North campus वाले साइड में देखने को मिलेगी। It is not in north campus, but ये South campus का कॉलेज है, लेकिन ऑफ कैंपस का कॉलेज है सॉरी, लेकिन आपको ये नॉर्थ में देखने को मिलेगी। तो Satyavati evening is a good pickup. Satyavati रहा हमारा फोर्थ। अब बढ़ते हैं थर्ड पे फटाक से। तो थर्ड नंबर जो हमारा पिक है वो है मोतीलाल नेहरू कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, मोतीलाल नेहरू कॉलेज जो है ये है आपको, ये भी अगेन आपको South campus में मिलेगा। और जो सबसे अच्छी बात है मोतीलाल नेहरू की, इसकी इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर में मोतीलाल नेहरू बहुत ही अच्छा है, काफ़ी ग्रीनरी इन्वायरमेंट मिलेगा आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में मोतीलाल नेहरू का। ये भी South campus का कॉलेज है। और इवनिंग कॉलेज की अगर स्पेशली बात करें तो इवनिंग में भी अच्छी है, कट ऑफ जो है इसकी हाई जाती है। ऐसा नहीं है कि आप 80 82 ला के इसमें एडमिशन ले सकते हैं। मोतीलाल नेहरू में आपको नहीं मिल सकता है शायद, मतलब थोड़े ज़्यादा नंबर आपको चाहिए होंगे अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो नाइन्टीज़ के ऊपर। वैसे तो सारे में नाइन्टी चाहिए, बट पीजीटीए भी एक ऐसी कॉलेज है जहाँ पे आपको थोड़ी लो कट ऑफ में भी आपकी एडमिशन हो सकती है। आ, ये एक प्लस पॉइंट होता है, लेकिन मोतीलाल में ऐसा नहीं है। अब हम बढ़ेंगे मेजर टू की तरफ। ये हो गया। सो, अब मैं बात करने वाला हूँ लास्ट के टू कॉलेजेस। तो दूसरे नंबर पे जो मेरा पिक है, हमारा पिक है, वो है दयाल सिंह कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, दयाल सिंह कॉलेज जो कि अपने लोकेशन के लिए बहुत ज़्यादा जाना जाता है, जो कि है लोधी रोड सीजीओ कॉम्प्लेक्स के पास प्रगति विहार में और जे एल एन स्टेडियम के ठीक अपोजिट में। Dayal Singh college it's a huge college. Dayal Singh college का अगर आप कैंपस की बात करो तो ये बहुत बड़ा कैंपस है लिटरली में। दयाल सिंह कॉलेज का जो कैंपस है one of the biggest colleges है पूरे Delhi university में। हालांकि ये ऑफ कैंपस का कॉलेज है, बट इसकी जो रैंकिंग है वो N I R F ranking के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा ऊपर है। तो Dayal Singh college is a great college, okay. And हाल ही में जो दयाल सिंह कॉलेज की सबसे लेटेस्ट एंड लास्ट ईयर से जो अपडेट आई है वो बहुत अच्छी है कि ये एक इवनिंग कॉलेज तो है, बट साथ ही साथ ये एक मॉर्निंग कॉलेज भी है। मतलब इवनिंग कॉलेज होते हुए भी इसका टाइमिंग जो है वो डे टाइमिंग है, मतलब आपका जो मॉर्निंग कॉलेज का टाइमिंग होगा वही दयाल सिंह इवनिंग कॉलेज का भी टाइमिंग होगा। तो ये एक फुल फ्लेज्ड डे कॉलेज है, बस इसका नाम दयाल सिंह इवनिंग कॉलेज आपको पड़ेगा, बट आपका जो कट ऑफ होगा जो भी इवनिंग कॉलेज के साथ मैच करेगा, आपकी टाइमिंग बस ये होगी। तो ये एक प्लस पॉइंट है उन लोगों के लिए जिन्हें तो ये एक सॉरी तो ये एक प्लस पॉइंट है उन बच्चों के लिए जिन्हें मॉर्निंग के टाइम पे चाहिए colleges. Okay, so it's a good pickup, Dayal Singh college is great. And अब बात करते हैं, सबसे लास्ट में आता है हमारा मेन कॉलेज जो इसे हमने नंबर वन पे रखा है, वो है शहीद भगत सिंह कॉलेज। जी हाँ दोस्तों, शहीद भगत सिंह कॉलेज जो है वो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कॉलेज पूरे South campus में। ओके, मतलब शहीद भगत सिंह कॉलेज में अगर आपको मॉर्निंग में मिलता है या इवनिंग में मिलता है, गो फॉर it. अगर आपके अच्छे और ज़्यादा अच्छे कॉलेजेस में नहीं हो रहे, क्योंकि शहीद भगत सिंह अपने में ही बहुत ज़्यादा रेपुटेटिव कॉलेज है और इसके जो परसेंटेज या कट ऑफ है ये भी काफ़ी हाई जाता है, ये बात मैं आपको बता दूं। And it's a good college, इसकी कैंपस भी बहुत अच्छी है और ये भी मालवीय नगर के पास में है। तो इसका जो लोकेशन है वो काफ़ी पॉश है, आपको आसपास में बहुत कुछ मिल जाएगा, रेंट्स, पीजी वीजी सब कुछ। इसके ठीक बगल में है कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज़, उसका क्राउड एंड इसका क्राउड साथ में मिलके तो धूम मचा देते हैं। तो it's a nice college to go with. Okay, so that's it for today. तो ये रहा हमारा top 8 pickup, Shaheed Bhagat Singh number 1, Dayal Singh, फिर मोतीलाल नेहरू, फिर सत्यावती, फिर PGDAV, फिर जाकिर हुसैन, अरबिंदो एंड श्यामलाल। तो that's it for today, thank you. मैं इसी तरीके के और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहूँगा आपके लिए। And if you like this video then please subscribe to my channel. Thank you.